जगत जन्नी जगदंबा के चरणार बिंदों में हम शभी लोग नमन करते हैं बंदन करते हैं यह पूरा स्रिष्टी सक्ति के अधीन है और समस्त स्रिष्टी को चलाने वाली आदी सक्ति है हम आदी सक्ति के माध्यम से ही स्रिष्टी में जो कुछ भी होता है यहां तक की सुर्य का जो प्रकास है, चंदर का जो प्रकास है, जीमन में जो कुछ भी प्राप्त हम करते हैं, जल है, वायू है, अगनी है, सब कुछ उस आधी सक्टी से ही उत्पन्न हुआ है. अधी सक्ती के माध्यम से जो भी हमारे मनीशियों ने हम लों को सास्त्र दिया, उसमें जोतिस सास्त्र का बहुत ही बड़ा योगदान और महत्पपुन इतिहास रहा है. अब हम जानेंगे कि जोतिस सास्तर के जो प्रकार है कितने प्रकार से हैं और जोतिस का मतलब क्या होता है देखे सास्तरों में जोतिस सास्तर को चप्चु का आगया है अर्थात आख जिसे हम देख सकते हैं, उसी तरह से हर मनुस्य के जीवन में उसको कब कहां और उसके जीवन में क्या होता है, ये सब का सब जोतिस सास्त्र ही बताता है, मानस में एक चौपाई आती है, जिस जो ये महीना चल रहा है, कि माघ के महीने में सूर्य मकर रासी में प तीरत पती आवय सब कोई, तीरत पती प्रयाग को कहा गया है, माघ के महीने में सूर्य देवता जो है, मकर रासी में प्रवेश करते हैं, तो तीरत पती अथात प्रयाग में सारे रिशी मनीशी एकप्तित हो करके वहां पर सतसंग करते हैं, और सब एक दूसरे के प्रती अपने आनंद के अनुभूति को अर्थात खुशी को बाटते हैं यह खुशी क्या है अब अंदर से जो सत्संग असत का त्याग और सत्य का संगत ही सत्संग है और यह असत और सत के बीच की जो कहानी है हम ग्रोहों से प्रभावित होते हैं जब हमारे अंदर ब्रस्पति का प्रभाव होता है यानि ज्यान के ग्रह का शुक्र का प्रभाव होता है चंद्रवल का प्रभाव होता है तो हमारे अंदर अन्यास ही अपने आप में खुसी आने लगती है लेकिन जब यही ग्रह बीपरीत दसाओं में होते हैं तो हमारे अंदर की सितिय हो जाती है कि हम असांत हो जाते हैं हम चाकर के भी उन्चीजों को प्राप्त नहीं कर सकते जो हम प्राप्त करना चाहते हैं तो यह असांती का जो बोध है मनुष्य के अंदर में ग्रह के द्वारा होता है क्योंकि 27 नक्षात्र और नवग्रह यह हमारे जीवन में सदैव और निरंतर लगे रहते हैं और इन ही के द्वारा कभी महादसा कभी अंतर दसा कभी प्रत्यंतर दसा कभी योगनी दसा चलती है यहां मैं एक चीज स्पष्ट कर देना चाहता हूं इदे के जोतिस सास्तर का जो छेत्र है न बहुत व्यापक है जोतिस सिर्फ एक विशय पर आधारित नहीं है जोतिस जो है उसमें हस्त रेखा मस्तिक्स रेखा पाउं की रेखा प्राण बायू फेस रीडिंग चेहरा को देख करके बताना साउंड एस्ट्रोजी धोनी पर आधारित जोतिस और गणित जोतिस फलित जोतिस भागोलिक जोतिस इन समस्त को मिला करके तब जाकर के हम किसी भी मनुस्य के जीमन में उसको बताते हैं कि आपका जीमन कैसा होगा सुख मैं होगा दुख मैं होगा या आनंद मैं होगा इसके साथ साथ हमारे जो मनिशी लोग थे सास्त्रों का अगर हम बढ़न करते हैं जोतिस में तो परासर स लिखार शंघीता की बात जब करते हैं तो महर्शी फ्रीगू ने लिखा रावन संघीटा को रावन ने लिखा अब उसमें ग्रहला गवं होडा चक्रम बक्रशवच्क यंदि से लेकर बाल, ब्रिध, माते, अमाते और युवा यह तमाम जोती शाच्रकी अंतरगत अधियन करने के बाद तब हम किसी मनुस्य को या किसी व्यक्ति के जीमन में बता सकते हैं कि आपके का जीमन कैसा होगा? आपके कितने पूत्र हो शकते हैं? आपको पतनी कैसी प्राप्त हो सकती है आपका दामपत जीवन कैसा होगा इसके साथ ये भी आपको पता चलेगा कि आपके कर्म कैसे होंगे कौन सब्यक्ति डॉक्टर बनेगा कौन इंजिनियर बनेगा कौन राजनाइतिक छेत्र को जाएगा कौन बिजनस्मेन बनेगा कौन किस तरह की पढ़ाई करेगा इन सभी विशयों पर विचार करने के बाद में बताया जाता है तो इसमें हर समय हर छण मनुस्य के अंदर इतना नहीं है जोती सास्तर में यहां तक अध्यन होता है कि मनुस्य के सरीर का रंग, रूप, आकृति तथा गर्भ में जो बच्चा अभी आया नहीं है जन्म लेने वाला है वह पुत्र होगा या पुत्री होगी कितने होंगे दो, तीन, चार यह सब का सब पारभ ब्रम्ह परमैस्वर ने पहले ही निधारित कर दिया है इन समस्त विशयों का अध्यान हम जोति सास्तर के अमतरगत करते हैं जोति सास्तर के जो जनक महर्शी पराशर है इन्होंने बड़ा है सुन्दर ढंग से बताया है रंग, रूप, आकृति से ले करके तो ये जोति सास्तर के बरणीत जो चीज है उसको भी मानस की चोपाई में तुल्शी बावा ने बताया कि मकर रासी में जब सूर्य प्रवेश करते हैं माग के महिने में तो वहां तीरत में सब के सब 88,000 रिशीयों ने एकप्तित हो करके इसका कथा का स्रवन किया और उसमें से जो एक दूसरे को आनन्द की अनुभूती और खुसी लोगों ने बाटा है वह आम जन्मानस तक आज हो करके चलती चली आई है और इसके विशे में बताया गया है पूछें ही रगुपति कथा प्रसंगा सकल लोक जग पावनिगंगा इहां पर तुलसी बाबा ने बड़ा एक सुंदर भाव दिया और कहा कि पूछें रगुपति कथा प्रसंगा हर मनुश चे कुछ नंकुछ पूचता है अपने गुरु के पास जाके पूछता है, किसी जोतिसाचारे के पास जाकर के पूछता है, किसी ध्यानी के पास जाके पूछता है, किसी योगी के पास पूछता है और हर लोग यह जानना चाहते हैं अपने जीवन में कि हमारा जीवन कैसा होगा, इसमें खुसी कैसे मिले, इसमें आनंद कैसे मिले, तो यहां आनंद का आए और खुसी का जहां तक प्रशन है, तो बाबा बताते हैं और कहते हैं कि खुसी क्या है, खुसी हमारे अंदर जो है, जिस दिन हम असत्त का त्याग गलत संगती का त्याग करेंगे और असत्त का त्याग करने का सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्रिश्ण सब्सक्राइब प्रिथभी सब्सक्राइब जल सब्सक्राइब सूर्य सब्सक्राइब है चंद्रमा सब्ते जिनकों सजलनेत्रों से देखते हैं वह से ही मनुष्य का जो सरीर है यह जब तक स्थूल सरीर है इसमें जब तक आत्मा रहती है तब तक वह सब्ते है लेकिन जब आत्मा इसमें की बात करते हैं सब की बात करते हैं सारव भौम बात करते हैं क्योंकि वहां सभी के लिए आम जन्मानस के लिए पसू पक्षी जीव जंतू पेड़ पौधे यह जितने भी हम अपने आखों से देखते हैं इस भावतिक बादी आखों से दो प्रकार की आखें एक जो हमारे सरी के माद्ध्यम से उस परम्तत्व का बोध कर सकते हैं उसको देखने के लिए है सकल लोक जग तारणी गंगा एक कौन है यह सकल लोक जग तारणी गंगा जो है वह हमारा मानस है हमारे पुरान है हमारे धर्म ग्रम्त हैं जिसके माद्ध्यम से हम यह जानते हैं कि हमारा जीवन आगे कैसे चलेगा हमको कैसे चलना है और हमको कौन से इतकर ले करके चलना है तो विस्तारों की जहां को बात होती है यहां अध्यक्राइप गंगहात चलती फिरती गंगहे नहीं पेवाग्वति रुपी गंगे जिसमें अनवरत कितने लोगों ने अपने मन को अपने जीमन के कर्मों को जिन कर्मों को लेकर के वो लोग असांत थे किसी के घरों में जैसे कभी-कभी लोगों को पित्र दोस्त लगता है कि कोई ब्यक्ति अकाल मृत्यू को प्राप्त हो गया अकाल मृत्यू के प्राप्त होने के बाद में उन घरो में आने से पहले ही उसकी मृत्य हो जाती है कोई बच्छा जन्म ले करके मर जाता है कोई मनुष्य जो है अचानक से जा रहा है और उसे एक्सिडेंट के माध्यम से चला गया कोई ब्यक्ति जो है विश्पान के माध्यम से चला गया तो यह जो मृत्यू लोगों के अंदर में के लिए उसको टारने के लिए सक लोग जग टारनी गंगा अरफात यह मानस रूपी गंगा है जो उसको पवित्र करती है इसेले लोग भागवत का पाराण करते हैं उन लड़ Iraqi क्रफ करते हैं तो उनके अंदर नहीं है तो उनको तरह तरह की त्रासदी मिलती है परिवार से बिछड जाते हैं माबाप से दूर हो जाते हैं पुत्र की प्राप्ति नहीं होती ग्रहस्त जीवन नहीं बसता है साथ है साथ समाज में कहीं भी जाते तो हे अद्रिष्टी से देखे जाने लगते हैं उनके पास स्री का आगमन रुक जाता है कभी नौकरी छुट जाती है कभी व्यापार में खानी उठाना पड़ता है और इस प्रकार से मानसिक बेदना में विक्षिप्त होकर के इस प्रित्वी पर बीचरण करने लगते हैं इन्हीं समस्त चीजों को ठीक करने के लिए यह मानस में जो ब पी गंगा अर्था उन मंत्रों के माध्यम से उस मनीश्यों के बताए हुए मार्ग पर चलना पड़ता है दूसरा प्रशना आता है विसेवासना हर मनुष्य यह कलिकाल है और कलिकाल की स्थिति यहां तक बन गई है कि लोग दो चीजों में जाला जीते हैं तम में जीते हैं को सत्यमान बैठते हैं सतोगुण रजोगुण और तमोगुण सत रज और तम इन तीनों चीजों से हर मनुष्य प्रभावित होता है पूरी प्रित्वी प्रभावित होती है तो हमारे अंदर सतोगुण कब आएगा जब इन ग्रहों के प्रभाव चलते हैं तो उसमें जो प्रभावित करता है और यह जो प्रभाव होता है इसी कारण से उनका स्थानांतरन भी होता है कभी इस अस्थान से दूसरे अस्थान पर कभी तीसरे अस्थान पर कभी सब कुछ करके भी मुनुर्श को कुछ नहीं मिलता है पता चला जीवन में सारा काम करते करते गए और फि राजगुरु से प्रशन पूछा कि भगवान रहते कहां है और रहते हैं तो दिखाई क्यों नहीं देते और वह करते क्या है राजा के प्रशनों का उत्तर उस समय राजगुरु ने नहीं दिया उन्हों तो दूसरे दिन ब only लेकर कि यह बाराखा बर्शी बालक को लिया राजगूरू ने और में उपस्थित कर दिया राजा के सामने उपस्थित करके उन्होंने कआ गारॉराज आपको प्रश्णों के हुपक्षित करके विब मेरा 12 बर भर्षी बालग्द राजा सोचने लगे कि जब आप इतना बड़ा विद्वान हो करके और इन तमाम चीजों को जानने वाले सास्तर के ग्याता हो करके आप मेरे प्रश्णों का उत्तर नहीं देंगे तो यह 12 बर्शी बालक कैसे दे सकता है उसी वक्त वह 12 बर्शी बालक बोल उठा उसने कहा कि म दरबार में मैं पहली बार आया हूं तो पहली बार आने के कारण से आपका तौमें अतिती हूं और अतिती का सतकार जिस राजा को पुस्त scor up worship में डूड रहा हो कि मकखन कहा है, राजा ने disp BY मखन तो तब दीखाई देगा, जब भी आधी रूप में बदलेगा और जब रही हो जाएगा, तो भी मखन बदलने से से मखन कोवाद sm outreach उस बालक ने जबाब दिया कि राजन आपके जो मन में बार बार संसय और संका उठता है जब आपके जीवन में कोई सद्गुरु मिलेगा और आपके अंदर के अहंकार को आपके अंदर के अज्ञानता को दूर कर देगा तब आप प्रश्ण नहीं करोगे कि भगवान रहते क और दिखाई क्यों नहीं देते क्योंकि भगवान तो सर्वत्र है आपके अंदर भी हैं मेरे अंदर भी हैं सबी जगह भी राजमान है राजा को दो प्रशनों का उत्तर मिल गया अब उसके बाद सबालक से राजन ने प्रशन किया कहा कि हम आपके गुरू है या आप हमारे गुरू हो उस बालक से जैसे ही प्रश्मि किया, तो राजा ने मनें वे बिचार किया, राजा ने मनें वे बिचार करते हुए जबाब दिया, कि माराज भगवान भी यही करते हैं, ऊपर वाले को नीचे उपर करते रहते हैं. राजन समझ गया किसी जीवन का सारत्त्त व क्या है. उसी तरह से हर मनुष्य अपने जीवन में ग्रोहों के प्रभाव में आने के कारण से, क्योंकि आजकल का जो मनुष्य है उसके अंदर तपस्या नहीं है पुरातन समयों में लोग सीव और सक्ति की उपासना करते थे तो उनके अंदर ध्यान बल, तपबल, योग बल और सात्विक कर्म होते थे वो सद कर्मों में रत रहते थे इसलिए कोई भी नवग्रह और नचत्रों का प्रभाव उनके उपर त्रासदी के रूप में नहीं आता था आज क्या है? आजकल कोई भी व्यक्ति न मंत्र जब की तरफ जाता है न तपबल की तरफ जाता है और शनसार में भावतिक बादी बस्तूओं को ही संग्रह करने में इतना उलज़ा हुआ है कि अपना घर परिवार और अपने अंदर अपने सरीर के अंदर ही इतना उलज़ा हुआ है कि उससे निकल नहीं पाता इसलिए उसे कष्ट होता है इन कश्टों को दूर करने के लिए ये सास्त्र हैं, सास्त्र में बताया हुआ मंत्र है, उसमें बताये हुए रास्ते हैं, उन्हों रास्ता का अनुकरन करके हम अपने आप को जो हमारा मन असान्त है, जो हमारे कर्म अच्छे नहीं होते हैं, हम चाह करके भी कामना तो बहुत ह लेकिन हमें चीजे वो मिल नहीं पाती हैं, तो कामना करने वाले मनुष्य को उतना ही मिलता है, तो कामना करने वाले मनुष्य को उतना ही मिलता है, जितना करमयोगी करके छोड़ जाता है, चलना अकेले पढ़ता है, क्योंकि स्रिष्टी में जब हमने जन्म लिया, तो हम अके प्रभाव नक्षत्रों के प्रभाव अनादिकाल से चले आ रहे हैं इस पर जब तुलशी बाबा की बारी आई या उनके सरीर छोड़ने का समया तो लोगों ने बाबा से प्रस्न किया कि बाबा आप एक बाद बताओ कि आपने कवितावली दोहावली बीने पक्त्र का सारा सास्त्रों का अध्यन किया आपको राम से भी मिलन हुआ हन्वान से भी मिलन हुआ और पूरे संसार में सारे लोगों को आपने उपदेश-ंbrit भी किया अन्तिम आपका वाक्य क्या है इस शार्व भौम है और सब की बाते हैं इस सब के लिए हैं तुलसी बाबा ने कवितावली में बड़ा सुन्दर सब्द कहते हुआ इसमें सारे सास्त्रों को बताया अवधी अलप दिन सुख दूख भोग करी चाहे तो करन कचु कहा कहा करी ये पार न पुरान न को बेदा न को अंतना ही बाणि बहु तेरी कहा कहा चीत दीजिये कभी के कलायनेक चंद के प्रवंध बंद रागतो रसीली कहा कहा मन दीजिये लाखन की एक बात तुलसी बताये जात जन्म जो सुधारो चाहे राम नाम लीजिये तुलसी बाबा ने इस पष्ट भासा में कह दिया कि संसार के वासियों देखो समय बहुत कम है कभ किसके सरीर की ये जो संसार में सरीर लेकर के हम डोलते हैं कि सरीर मेरा है मेरे द्वारा हो रहा है कभ किसकी बाजार उठ जाए कभ इसे सरीर में से आत्मा निकल के चली जाए कोई नहीं जानता अब अधी अल्प दिन, सुख और दुख है हुमारे जीवन में लगे रहेंगे जिस हिसाब से ग्रह नक्षात्र चलाएंगे वैसे हम चलेंगे तो ये सुख दुख तो लगे रहेंगे और समय बहुत कम है हम किसको सुनू, कौन सी पुराण की भासा सुनू बेद का अंत है न पुराण कामत है जितनी बार हम सुनेंगे, जितनी बार उस मंत्रों का जब करेंगे हमेशा नमीन ही लगेगा कौन सी राग सुनू, राग भी बहुत तरह की है तो तुलसी ने स्पष्ट भासा में कहे दिया कि कभियों ने तरह-तरह की अपना कल्पनाई किया है, कल्पना के आधार पर बनाया है पर तुलसी ने स्पष्ट करते हुए कहा कि इस जीवन को सुधारने के लिए राम का नाम लेकर करके चलना है और यहां बड़े मज़े की बात यह है, कि जब मनुस्य सरीर छोड़ता है, तो भगवान स्यव देवाधी देव महादेव जो ध्यान में मगन होते हैं वो अभी यही राम का ही जब करते हैं रामतारक मंत्र हैं, रामउधारक मंत्र है, संसार में जितने भी प्राणी भटकते हैं logriger δोनों का उधार करने वाले कौन है इस राम के माध्यम से सबका उद्धार होता है और जहां पर राम की भक्ती होती है जहां पर मंत्र का जप होता है तो ऐसे स्थानों पर नवग्रहों का प्रभाव भी कम हो जाता है जो नवग्रह परशान करते हैं लोगों इसलिए लोगों ने बताया कि इन ग्रहों की दसा में जब कोई भी ग्रह की कि दसा विपरीत होती है ग्रहों में कभी लोगों के उपर मारकेश की दसा होती है कभी कभी लोगों के जीवन में ऐसे ग्रह आते हैं जिसके कांड से उनका काम रुक जाता है जिसको सास्त्रम अस्तंभन बोला गया अस्तंभन की सितिय अर्थात गती को रोक देना होता है तो मुट्र एक ऐसा विज्ञान है मुट्र से यह सास्त्रों के अनुशार पढ़ लिया है जो लोगे सोचते हे हैं कि कि आद्ध्धात्म ही सर्व परी है क्योंकि आद्ध्धात्म सही सब कुछ निकला है जितना भी आज हुड़ातिक बस्तु का भोग करते हैं कोई एलेक्ट्रानिक बस्तु हो या कोई बीचीज हो सब का सभम, मंत्र विज्ञान के मा ध्यम और ये मनीशी जो लोग थे, एक-एक मनीशी अपने आप में सब के सब जो है, जितने भी हमारे मनीशी रहे हैं, सब एक प्रयोग शाला के रूप में सभी बैग्यानिक हैं। द्शाष्वागवत से निकला है, अठारों महा पुराणों से निकला है, जोति सास्तर से निकला है, और इसे से निकले हुए उन्ही एक-एक मन्त्रों का अनुस्न धान करके बिःभी को कोई कंप्यूटर दे देता है, कोई कोई तरह-तरह की चीज़ों को निकालकर करके जो दे देते हैं यह सब का सब प्रकासात्मक जो चीजें हम देख रहे हैं जिन प्रकासों को हम से हम प्रकासित होते हैं यह सब का सब मंत्रों में है क्योंकि मंत्र अपने आप हमें प्रकासित है मंत्र के माध्यम से हमको सब कुछ मिलता है तो यह मनीशियों का बताया हुआ करता है क्योंकि बार-बार जो तपस्या लोग करते हैं मंत्र जब के माध्यम से ही चलते हैं और मंत्र हमें क्या प्रदान करती है यह मंत्र हमें खुशी प्रदान करती है जितना भी हमारे अंदर के विकार होता है जैसे जैसे मंत्र जबते जाते हैं हमारे अंदर की अग्यानत समाप्त हो जाती है हम जो अधूरेपन में जीते हैं वह धिरे-धिरे मंत्र जब के माध्यम से हमारे अंदर जैसे-जैसे प्रकास आता है तो तमोगुन समाप्त होने लगता है और जब तमोगुन समाप्त होने लगता है तो जो गरह विपरीत होते हैं जो नवगरह हमें त्रा बड़ा ही अच्छा चल रहा है उसका इस्टार चमक गया उसके जीवन में सब कुछ प्राप्त कर लिया तो यह स्टार क्या है यह उसके सात्वी कर्म ही तो इसके स्टार है और उसी से उसी खुशी क्योंकि जो मनुष्य अपने अंदर पूरे आत्मबोध के साथ में भाव के स सबस्टार में और पूरा-पूरा विष्वाश के साथ भरा होता है जिसके अंदर खुशी होती है उसको कुछ भी असंभोव नहीं है व जिसके प्राप्त कर सकता है क्योंकि जीवन हम दर जिस पर जो होगा वहिं देगा अज्ञानी व्यक्ती के पास अगर को जा ज्राल करके ज्राउन मांगे तो नहीं मिल सकता है और ज्राईबरी कब गानोग है परन्तु यहां हम किसी भी चीज को ध्यान के माध्यम से मंत्रबल के माध्यम से और पूरे सुंदर भाव के साथ में और प्रसन्नता पुर्वक हम सभी को प्रसन्न रखने के लिए अपने भी प्रसन्न हो पूरे समाज को भी प्रसन्न रख सकें इसके लिए हमें मंत्र का सहरा लेना पड़ता ह कि पूरी स्रिष्ठी ज़ितनी चल रही है यह सब के सब मंत्र के अधीन है, एक-एक छण, एक-एक क्रम जो हमारे जीमन का ब्यतीत होता है, यहां तक 이것 tutit कि सांस की जो डूरी लिए यहां जितना भी छण अपने कर्म के साथ-साथ मंत्र के श्रक्ति को समझते हैं, क्योंकि मंत्रबल ऎसा है, जिसके मंत्र के माध्ध्यम से हम खुद को भी जानते हैं, और जानते ही नहीं हैं, हमको ए अनुभूत ही होने लगती है। जो लोग बोलते हैं आज के चյनों में, सांति से आया अपने अंदर की जो खुसी है उसके माद्धहम से आया जब हम असांत रहेंगे नहाँ अपने घर को नपरिवार को that समाज और अपने सरीर को तरह तरह की खुशी हम नहीं दे सकते हैं क्योंकि असांत व्यक्ति जिसके अंदर खुसी नहीं है वह रोगी बन करके रह जाता है, अता समस्तों रोगों से मुक्त होने के लिए और हर छण में बिजय को प्राप्त करने के लिए, एक-एक शीजों को अपने जीवन में सुंदर ढंग से चलाने के लिए, काल चक्र के अधीन चल रही इस स्रिष्टी में हर मनुस्य को चाहिए कि वो मंत्र जप करें और मंत्र जप जैसे ही वो करता है उसके अंदर के जो भाव होते हैं बड़ा ही आनंद के साथ अनुभूती के साथ सुन्दर वो गंगा के जल के समान पवित्र होता है क्योंकि गंगा का जो जल है बड़ा ही सुन्दर है और पवित्र है और उसमें कोई विव्यक्ति चला से नहीं हो सकती उसी तरह से हर मनुष्य के जीवन में जो मनुष्य का जीवन होता है उसको पवित्र करने के लिए गंगा के समान उसका जीवन पवित्र का इसे हो जब तक आवस्था में, सुसुपता आवस्था में हम जाते हैं, तो ऐसे छणों में हमको सुन्दर बनाने के लिए और अपने जीवन को साकार करने के लिए उस मा गंगा का सहरा लेना पड़ता है, गंगा जल का सहरा लेना पड़ता है और तुलसी बाबा लिखते हैं कि मानस पुन्य ह पापा अर्थातो स्वयम पाप करता है वह सवयम के मानसिकगाता की ओर प्वे उसलिए इसमें की मीथक पातों में उसमें जाने की जरुवत नहीं है, मनुस्य जो पाप कर्म करता है, वो उसके स्वैम के मानसिक बेदनाओं का होता है, इसलिए असांती को छोड़ करके सांती की और चलना है, और मानस में चल रहे, तरह-तरह की कलुषिद विचार धाराओं को छोड़ना है, और कभी मिमित्या क की भासें में नहीं जीना है, हमको अपने सास्तर के साथ चलना है, आज हम इनी सब्दों के साथ आप सभी लोगों को नमस्कार.